हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 3 मई 2019 और यह हमारी 144वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर ज़रूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच कौन सा नौसैनिक युद्ध अभ्यास शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है वरुण। वरुण हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच नौसैनिक युद्ध अभ्यास शुरू हुआ है। यह अभ्यास गोवा में शुरू हुआ है। 1983 में इस द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास का पहला संस्करण आयोजित किया गया था। भारत और फ्रांस हिंद महासागर क्षेत्र में क्रिया प्रधान सहयोग को बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रहे हैं। तो आपको इतना वरुण युद्ध अभ्यास के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है फ्रांस की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है फ्रांस को दर्शाती है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, फ्रांस की करेंसी है यूरो और फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमानुएल मैक्रोन। तो दोस्तों, इतना आपको फ्रांस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ए आर ए आई ने किसके साथ मिलकर ई मोबिलिटी प्रोजेक्ट के लिए हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है भेल, बी एच ई एल। हाल ही में बी एच ई एल और ए आर ए आई ने साथ मिलकर ई मोबिलिटी प्रोजेक्ट के लिए हस्ताक्षर किए हैं। भेल का full form Bharat heavy electrical limited होता है। दोस्तों, इसकी स्थापना 1964 में की गई थी। ये दोनों मिलकर विद्युत ट्रॉली, बस, विद्युत वाहन, चार्जर, बैटरी परीक्षण आदि में कार्य करेंगे और कुशलतापूर्वक साथ निभाएंगे। दोस्तों, ये ए आर ए आई का फुल फॉर्म आपको बता दें, इसका फुल फॉर्म होता है automotive research association of India. इसकी स्थापना 1966 में की गई थी। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी भारतीय खिलाड़ी 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में विश्व की नंबर 1 खिलाड़ी बनी है? जिसका सही ऑप्शन है अपूर्वी चंदेला। अपूर्वी चंदेला हाल ही में 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में विश्व की नंबर 1 खिलाड़ी बनी है। वहीं भारत की अंजुम मोदगिल भी सेकंड स्थान पर मौजूद है। दोस्तों, आपको बता दें, अपूर्वी चंदेला ने 2019 में I S S F world cup में गोल्ड मेडल भारत को जिताया था। तो आपको इतना अपूर्वी चंदेला के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश 2050 के पहले अपनी राजधानी स्थानांतरित करेगा? जिसका सही ऑप्शन है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया 2050 के पहले अपनी राजधानी बदल देगा। जकार्ता जो इंडोनेशिया की राजधानी है, यह एक दलदली एरिया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर भीड़भाड़ और प्रदूषण काफ़ी बढ़ गया है। वैज्ञानिकों के अनुसार 2050 तक जकार्ता समुद्र में डूब जाएगा, इसलिए यहाँ की सरकार राजधानी बदलने जा रही है। अभी तक राजधानी का नाम तय नहीं हो पाया है। दोस्तों अब बात आई है इंडोनेशिया की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है इंडोनेशिया को दर्शाती है। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता और यहाँ की करेंसी है इस इंडोनेशियन रुपया और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। तो दोस्तों इतना आपको इंडोनेशिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने lieutenant general J F R Jacob को सम्मानित किया है? जिसका सही ऑप्शन है इजराइल। हाल ही में इजराइल देश ने lieutenant general J F R Jacob को सम्मानित किया है। लेफ्टिनेंट जनरल जे एफ आर का पूरा नाम जैक फर्ज राफेल जैकब है। इन्हें इजराइल में वॉल ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। दोस्तों इन्होंने 1965 में भारत पाक युद्ध में हिस्सा लिया था। आपको बता दें इनका निधन 2016 में हो गया है। अब ये इजराइल में सम्मानित हुए हैं तो आपको मैप में इजराइल के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में ये जगह इजराइल को दर्शाती है। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम। इजराइल की करेंसी है न्यू सिकिल। इजराइल के राष्ट्रपति हैं राउविन रिवलिन और इजराइल के प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, जो हाल ही में यहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने अंबेडकर यूथ डिग्निटी अवार्ड 2019 जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है नीलिमा मिंज। नीलिमा मिंज ने हाल ही में अंबेडकर यूथ डिग्निटी अवार्ड 2019 जीता है। इस अवार्ड का आयोजन दिल्ली में किया गया था। इस अवार्ड के लिए ऐसे युवाओं को चयन किया जाता है जो लगातार समानता की, एकता की, स्वतंत्रता और बंधुत्व स्थापित करने में योगदान करती हैं। दोस्तों आपको बता दें नीलिमा छत्तीसगढ़ की रहने वाली हैं। तो इतना आपको नीलिमा मिंज के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो अपना चंद्रयान मिशन टू कब लॉन्च करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है 9 से 16 जुलाई के बीच। 9 से 16 जुलाई के बीच इसरो अपना चंद्रयान मिशन टू लॉन्च करेगा। यह चंद्रमा की सतह पर 6 सितंबर को लैंड किया जाएगा। दोस्तों हाल ही में विक्रम जो एक लैंडर है, यह चंद्रयान को लैंड कराएगा चांद पर। इसमें थोड़ी सी गड़बड़ी आ गई है, जिस कारण ये मिशन आगे बढ़ाया गया है। दोस्तों चंद्रयान भारत का दूसरा चंद्र मिशन है।
दोस्तों, अब बात आई है इसरो की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। इसरो का full form Indian Space Research Organisation होता है। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। दोस्तों, इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु कर्नाटक में है और इसरो के हेड है के सिवान। तो दोस्तों, इतना आपको इसरो के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे PFA player of the year का खिताब दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है वर्जिल वॉन डिक। हाल ही में वर्जिल वॉन डिक को ये PFA player of the year award दिया गया है। दोस्तों, ये एक फुटबॉलर हैं और आपको बता दें PFA player of the award ये इंग्लैंड में प्रोफेशनल फुटबॉलर्स एसोसिएशन द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सक्षम इकाई की वार्षिक बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना में सक्षम इकाई की वार्षिक बैठक आयोजित की गई है। दोस्तों, इसे सक्षम संस्था की सचिव अरुण खंडेलवाल ने संबोधित किया है। साथ ही नई कार्यकारिणी की घोषणा भी की गई है। दोस्तों, अब बात आई है सतना की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सतना के बारे में बता दें। चूना उद्योग और सीमेंट उद्योग के लिए सतना को जाना जाता है। रीवा संभाग का एक जिला है। दोस्तों, चित्रकूट यहीं पर स्थित है। चित्रकूट में मंदाकिनी पर्वत, हनुमान धारा, सीता रसोई, गुप्त गोदावरी आदि प्रमुख दार्शनिक स्थल हैं। दोस्तों, मैहर स्थित है जहां पर शारदा का मंदिर है और इसे पवित्र शहर भी घोषित किया गया है Madhya Pradesh सरकार द्वारा। अलाउद्दीन खां संगीत एकेडमी भी सतना में ही स्थित है। इतना आपको सतना जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मतदान और मतगणना के दिन किस जिले में शुष्क दिवस रहेगा? तो इसका सही ऑप्शन है भिंड। भिंड में मतदान और मतगणना के दिन शुष्क दिवस रहेगा। Bhind collector doctor J Vijay Kumar ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए इस दिवस की घोषणा की है। इस दिन पूरे जिले में कहीं भी मदिरा ना बेची जाएगी और ना किसी दुकान या रेस्टोरेंट पर ये चलेंगे। दोस्तों, अब बात आई है भिंड की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भिंड के बारे में बता दें। भिंड में Madhya Pradesh की सबसे छोटी तहसील रौन है। दोस्तों, चंबल, सिंध, कुआरी ये सभी जिले में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। आपको बता दें, बारह खंबा महल प्रसिद्ध स्थान भिंड में ही स्थित है। वनखंडेश्वर मंदिर, जिसे पृथ्वीराज चौहान ने 1175 में बनवाया था, यह भी भिंड में ही स्थित है।
चौरसा में जैन मंदिर, जमदरा में माता रेणुका मंदिर, नारद देव मंदिर, गोहद का किला, ये सभी दर्शनीय स्थल हैं भिंड के। दोस्तों, मालनपुर में राज्य का दूसरा ड्राई पोर्ट औद्योगिक क्षेत्र बनाया गया है। तो इतना आपको भिंड जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ स्वर्गीय अरविंद चतुर्वेदी क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है? जिसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में स्वर्गीय अरविंद चतुर्वेदी क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। दोस्तों, यह प्रतियोगिता कॉरपोरेट वर्ग में खेली जाती है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। झीलों के शहर के नाम से भी भोपाल को जाना जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में भोपाल में की गई थी। ताजुल मस्जिद और वन विहार नेशनल पार्क ये भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र यहीं पर लगाया गया है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसमें हजारों लोगों की मौत हो गई थी। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला कार्गो हवाई अड्डा कहाँ बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर में देश का पहला कार्गो हवाई अड्डा बनाया गया है। इस हवाई अड्डे से हम भारी सामान और साथ में जानवरों को भी ले जा सकते हैं। दोस्तों, अब बात आई है ग्वालियर की, तो आपको ग्वालियर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर ऑफ india कहा जाता है। दोस्तों, भारत का दूसरा सूर्य मंदिर मुरार में स्थित है, जो ग्वालियर में ही है। दोस्तों, तानसेन की समाधि जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मान मंदिर, मोती महल और सास बहू का मंदिर, ये सभी दार्शनिक स्थल हैं ग्वालियर में। आपको बता दें, रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक परीक्षण केंद्र की स्थापना भी ग्वालियर में ही की गई है। राजा मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय भी ग्वालियर में ही स्थित है। और दोस्तों, घाटी गांव में सोनचिड़िया संरक्षण अभ्यारण्य बनाया गया है। तो इतना आपको ग्वालियर के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.